हे गाईस कैसे हैं आप लोग आई हो आप लोग अच्छे होंगे वेलकम टू माई चैनल जिसका नाम है रीमा सुधी और आज मैं आप लोग से रजमा की सब्जी का रिसे की सेर करूंगी तो प्लीज आप लोग पूरे वीडियो को देखिएगा और प्लीज जो लोग मेरे चैन तो राजमा बनाने के लिए में ली हूँ तीन प्याज टमाटर लैसून और यह है डाल चीनी अद्रक मिर्च इतना ली हूँ और इसको मैं उबाल ली हूँ दो सीटी लगाई थी इसको रात में भीगोने के लिए रख दी थी और यहां पे थोड़ा सा तेल डाली हूँ करहाई में गरम हो गया है तेल और इस सब को इसमें फ्राई करूंगी थोड़ा साथ फ्राई करके तब बनाने से बहुत टेस्टी बनता है राजमा के सबजी तो इसमें फ्राई कर लेती हूं वस थोड़ी देर के लिए 5 मिनट बस हो जाएगा राए जैदा देर न ही बस 5 मिनट तक करना है अब देखिए इसे में ठंडा करने के लिए रख देती है थोड़ा थंडा हो जाएगा फिर इसको मिक्सी में पीस होंगी थंडा हो गया है अब इसको पीस लेती हूं और उपर से मिर्च दो ही मिर्च डाली थी तो इसलिए में दो सुखा मिर्च ली हूं लाल मिर्च और इसमें और जीरा गोल मिर्च यह सब डाल यह सब पीस लेती हूं मिक्सी में और गोल मिलिच चार गोल मिलिच डाल रही हूं मसाला पीस ली हूं में और फोरन में जीरा तिश पत्ता और मसाला डाल दी अब इसको थोड़ा फ्राइ करूंगी और इसमें धनिया हल्दी इस सब भी मिला दी इसमें दो चम्मस धनिया डाली हूं आप लोग जितना बनाए उस हिसाब से मसाला डालेंगे बहुत टेस्टी लगता है यह सबजी यह रिसीपी आप लोग एक बर जुरू ट्राइ किजिएगा और इसे ढख देती हूं ढख के मसाला फ्राइ करने से मतलब अच्छे से फ्राइ हो जाता है देखिए हो गया अब इसमें में राजमा डाल दी उसमें पानी थोड़ा कम था इसलिए मैं मतलब थोड़ा एक गलास पानी एट कर रही हूं इसमें क्याक्याधात करुव एक कि चावल के साथ है तो इसलिए थोड़ा सा जोल चाहिए तेरी एक उबाल आया तो गरभ मसाला ड़ाद इसमें थोड़ा सा इसके बाद थोड़ा सा और खौनने दूँगी उसके बाद इसको उतार दूँगी मैं उस हो गया है सबजी मेरा बन गया सबजी आप लोग देख सकते हैं देखने में टेस्टी लग रहा है आप लोग जुरूर बताएगा कैसा लगा है रिस्टीपी आप लोग जुँ टुरूर वोग जुब कि लगँ जुरूर ईग जुब